और अगर ये गलत सीन मेरे साथ होते ना भाई, तो मैं पेट्रोल के आसपास क्या उसे मैं बैग पे भी नहीं रखता पेट्रोल के डब्बे को, इतना इतना डर जाता मैं। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक विराट न्यू गलत सीन से भरे पड़े PUBG the mobile game play video में। अब देखो यहाँ पे मेरे ख्याल से बहुत दिनों बाद मैं वो तेल की बोतल के साथ गलत सीन करने वाला हूँ। मतलब नए अपडेट के बाद यार फटने लगे हैं तेल के बोतल, तो हाँ गलत सीन उसको पकड़ के करेंगे। खैर फिलहाल झोर जा रखे हैं और यहाँ पे जो भी गिने चुने बंदे आ रखे हैं उन्हें पेलने के लिए आगे बढ़ रहा हूं अभी।
ओ फक। जाऊँ मैं? हाँ,
और ये एक वजह है जिसकी वजह से यार लोगों ने ये झोर जुनो वो यहाँ पे आना बंद कर दिया। लूट के नाम पे कद्दू कुछ नहीं मिलता यहाँ पे आजकल, बहुत कम हो चुकी है। मतलब वो बेचारा यार गुलाबी कपड़ों वाला बंदा यार नंगा घूम रहा है, ठीक है। पेन था भाई पे और पेन के अलावा एक पिस्तौल भी नहीं मिली थी बंदे को, बहुत दुख हुआ होगा।
वो भाग रहा है ओपन में।
और यहाँ भेरा उसके बगल में दो बंदे पेले और सामने पे दो बंदे इधर उधर कर रहे हैं, ठीक है। इस कंटेनर से उस कंटेनर में जा चुके। तो करना क्या था यार, पीछा करते हुए मैं भी यहां तक आ जाता हूं, ऊपर चढ़ जाता हूं। और देखो ऊपर चढ़ने में बहुत खतरा होता है, कोई भी कहीं से भी पेल सकता है, लेकिन हम तो ढीठ है तो यार ऊपर ही चढ़ा रहता हूं मैं। खैर उसके बाद थोड़े टाइम बाद इनका पीछा करते करते यहां पे पहुंचता हूं और मेरे सामने ही बंदे खड़े हैं।
दे रहा हूँ। कौन से वाले? लॉल ग्लिच से मारा क्या मैंने उसे?
और यहाँ पे तो यार मैं कुछ बहाना भी नहीं दे सकता, बंदा पीक करके कंटेनर के अंदर खड़ा होता है भाई, गोलियां चलाते हैं और सीधा सर पे लगती है मेरे। बहाना है नहीं मेरे पे कुछ बोलने के लिए। खैर अपनी पेटी नहीं बनी तो इससे ज्यादा क्या चाहिए जिंदगी में। और देखो मैं हमेशा बोलता रहता हूँ बोट पे अत्याचार, बोट पे अत्याचार, गलत तरीके से पेला बोट को यार आज आपको हद से ज्यादा अत्याचार देखने को मिलेगा। मतलब बुरी तरह पकड़ के पेला जा रहा होता है बोट को। टेंशन मतलब तुम्हारा भाई बदला जरूर लेगा बॉट का। खैर वो होने ही वाला है, यहीं पे सीन होंगे। लेकिन यहाँ आगे पे और बंदों के फुट स्टेप आ रहे होते हैं, गोली गोली यहाँ से भी दबा के चल रही होती है। तो करना क्या था यार, यहाँ पे आ जाते हैं हम ढीठ की तरह और ऊपर बैठ जाते हैं और इंतजार कर रहे हैं बंदों के दिखने का।
ओ।
और यहाँ पे अपना सस्ता स्प्रे वगैरह देके दो बंदे नॉक कर चुका हूँ। अब देखो दो बंदे नॉक कर दिए, सीधा रस करना बनता है बिल्कुल। तो मैं यहाँ पे आ जाता हूँ और बाकी बंदों को ढूंढने पे लग जाता हूँ। और हमारे ये भाई तो यही टावर के अंदर बैठे पड़े होते हैं, ठीक है। एक बंदा टावर के ऊपर नॉक किया, एक बंदा ये छोटे, इसे भी टावर ही कहते हैं शायद अंग्रेजी में, इसके अंदर घुस के बैठा पड़ा है। और जहां तक मुझे लग रहा है यार कोई ना कोई बंदा इनका जरूर बाकी है। मतलब दो बंदे फुल चोड़ में भग रहे थे, क्या पता तीसरा बंदा भी हो, क्या पता चौथा बंदा भी हो। खैर बंदे चार हो चाहे चौदह यार, अपन ढीठ है तो उसके बाद भी बंदे आसपास हैं ये पता होने के बाद भी मैं यहाँ कंटेनरों के ऊपर चढ़ जाता हूँ और यहाँ पे आता हूँ। ये पता नहीं कौन सी जगह है, लेकिन इतना पता है इसके ठीक नीचे एक बंदा बैठा पड़ा है।
नीचे मेरे सामने ही है।
और मैं सही बता रहा हूं, अगर ये बंदा मुझे पेल जाता ना मेरी ये ढीठता की वजह से, ये जो नीचे उतरते ही जबरदस्ती पीक कर रहा हूं उसकी वजह से अगर मैं ठिलता यार, मैं माफ नहीं कर पाता अपने आप को कभी। कौन से डायलॉग बोल रहा हूं यार, ये ये डायलॉग मैं भैया बचपन में ही सीख गया था। वो नाटक आता था भैया ससुराल विमल का, मैं माफ नहीं कर पाऊंगी तुम माफ नहीं भाई, यही सब चलता था उसमें। और क्या करे मजबूरी थी यार, वही देखना पड़ता था घर पे बैठ के। खैर जो भी हो, ऊपर टावर के ऊपर मुझे एक बंदा चढ़ा हुआ दिखता है तो मैं भी टावर के ऊपर चढ़ता हूँ, क्योंकि यार हम भी चढ़ के पेलेंगे उसको।
वाह।
और जहां तक मुझे पता है, ये देखो यहां पे मैंने तीन बंदे पेले और इनका चौथा बंदा दूसरे टावर के ऊपर चढ़ा है, ठीक है। यहाँ पे तीन बंदों की पेटी बन गई, वो भाई ऊपर मस्त लेटे पड़े हैं। अब मैं इतना ढीठ हूं, देखो बाकी बंदे पेलने जाना था, लेकिन लूट भी चाहिए यार, मुझे लगा क्या पता बढ़िया स्कोप है इस पे कोई, तो मैं ऊपर आ जाता हूँ। और यहाँ से जो ही देखने को मिलता है यार, दिल पे दर्द होता है मेरा ये सीन देख के। आप भी देखो।
बॉट को।
और इस लेवल का अत्याचार देख के यार रोना टैप आ रहा है मुझे, मैं मजाक भी नहीं कर रहा। मतलब बेचारा बॉट को किससे पेला जा रहा है, खार अट्ठानवे से, वो भी उसके मुंह के सामने जाके, ठीक है। वो बंदा मतलब बॉट को नॉक करता है और उसकी पेटी बनाने के लिए भाई बॉट के मुंह पे जाते हैं, मुंह पे जाके कार अट्ठानवे चटका रहा है बंदा। मेरे से भैया देखा नहीं गया, मैंने उस बंदे को नॉक किया, उसके बाद बॉट की पेटी बनाई ताकि उसे किल ना मिले। ऐसा नहीं है कि यार मैं बहुत लालची हूँ केडी कूडी का, नहीं यार, किल की लालच नहीं है, उस बंदे को किल ना मिले बोल के तभी मैंने बॉट को पेला, ठीक है। बकवास कर रहा हूँ यार, हम भी किल के लालची है, लेकिन भाई बहुत गलत है यार, बॉट को नॉक करके उसके मुंह के सामने कार अट्ठानवे पटकाना बहुत गलत है यार, बॉटों को भी।
अब देखो ये स्कूल जैसी जगहों में मुझे रस करना बिल्कुल पसंद नहीं है। मतलब यहाँ पे रस करना बहुत दिक्कतदायक होता है यार। कहीं बंदे लेटे होते हैं, कहीं छत पे होते हैं, कहीं जमीन में होते हैं, भाई कहाँ कहाँ नहीं होते ये बंदे। लेकिन देखो मजबूरी में क्या क्या नहीं करना पड़ता। किल की लालच के लिए यार मैं स्कूल पे भी रस कर देता हूँ। अब एक बंदा अंदर नॉक किया है और जहां तक मुझे लग रहा है अकेला नहीं है यार, उसके भाई बंधु भी वहीं होंगे। तो करना क्या था, मैं भी ऊपर पे आ जाता हूँ और यहाँ पे आके सामने ही बंदे होते हैं हमारे।
जा।
और गाड़ी हमारी यहां तक आने में, ऊपर तक आने में बंदा रिवाइव भी कर चुका होता है। तो करना क्या है, जिस बंदे ने रिवाइव किया उसको तो पकड़ लिया, अब पेटी भी बहुत ही जल्द बनेगी। और ये बंदा जो रिवाइव हो चुका है वो मेरे ख्याल से वहां आगे टी पी पी ले रहा होता है। तो मैं वहां पे जलती बोतल में आग फेंक देता हूं और खुद नीचे आ जाता हूं और नीचे से घुस के पेलेंगे भाई को।
गाड़ी जा रही है पर।
और मुझे लग नहीं रहा था यार स्कूल के आसपास इतने बंदे मिलेंगे मुझे। तो यहाँ पे हमारे बगल से ही एक गाड़ी भी निकलती है और उसके साथ साथ एक बंदा स्कूल के अंदर भी घुस चुका है। अब ये बंदा किसकी टीम का है, यहाँ पे क्या कर रहा है, ये हमें कद्दू भी नहीं पता, लेकिन इतना पता यार सामने बैठा है और ये भी फुल जोश में। और देखो ये भाई भी स्कूल में रस कर रहे हैं, इसका मतलब यार बंदा पूरे जोश में आया है, भाई को पेटियों की लालच है, तो संभल के करना होगा सब कुछ।
ओ भाई साहब,
और ये भाई अपने पूरे जोश में छत के ऊपर चढ़े पड़े होते हैं। तो करना क्या यार, अब पता चल गया बंदा किधर बैठा पड़ा है, छत में ही भाई बैठे पड़े तो घुस के पेलेंगे। बस ये ध्यान रखना यार दूर से भी कोई गोलियां चला रहा है तो संभल के करना होगा सब कुछ।
मेरे सामने ही है।
और इन भाई पे जो मैंने रस किया यार बहुत बेवकूफ़ों वाला रस था। भाई ठीपी पी लेके खड़े हैं, बंदे ने पीक भी कर रखा है। तो जब मैं आगे भग रहा हूं तो मैं देखता हूं यार पीक कर रखा है, मेरी फटके चार हो जाती है। मैं बोलता हूं जल्दी गोलियां चलाओ नहीं तो ये भी पेटी बना देगा। एक बार झोर्ज में बच चुका हूं पीक एंड फायर से, इस बार नहीं बचूंगा यार, ये सीधा पेटी बनाएगा। आंख में देख पा रहा था मैं उस बंदे के किल की लालच थी उसे। खैर उस भाई को तो पेल दिया, लेकिन उसके टीममेट पीछे से आ रहे होते हैं।
कहाँ पे? तो राइट में है, पेड़ पे। I mean पत्थर पे, सॉरी। एक
अब जब pubg में सबसे पहले ये तीन एक्स आया था भाई, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं था, मैं फेंक देता था इसको उठा के, लेकिन यार आजकल काफी बढ़िया चलता है। सही स्कोप निकाला pubg ने ये वाला।
हाँ, मैंने एक मारा। पिक कर रहा। लॉल।
और वो पत्थर वाले भाई पे यार एम टू फोर पड़ी है, हलवा नहीं चल रहा है यहाँ पे। मतलब मैं पीक करने ही वाला होता हूँ, लेकिन यार मेरा स्कोप कहीं और ही खुल जाता है तो मैं वापस कवर में आता हूँ। लेकिन हमारे भाई पीक करके बैठते हैं और भाई के सर पे एम टू फोर चिपका दी जाती है। खैर मैंने हेड पैड रिवाइव कर दिया और जिस हिसाब से भाई वो बंदा ओपन में फंसा था, मुझे नहीं लगता वो लोग रस करने वाले हैं। लेकिन रस करे या ना करे यार, गाड़ी बर्बाद जरूर करेंगे ये लोग। तो देखो गाड़ी पे स्मोक वगैरह बना देता हूं मैं, मैं तैयार हो रहा होता हूं यहां से निकलने के लिए, लेकिन मेरे साथ साथ वो सामने वाले बंदे जो सामने बड़े घरों पे बैठे हैं वो भी तैयार हो रहे होते हैं हमारी गाड़ी फोड़ने के लिए।
कौन? किसने?
और मुझे जिस बात का डर था यार वही सीन होने लगते हैं। ये लोग वहां घरों से हमारी गाड़ियों पे गोली चला रहे हैं और टायर टूयर फोड़ने की पूरी तैयारी चल रही है। और तांबे पे सुहागा करने एक और बंदा आ जाता है उनका। तो देखो सामने वाले घरों पे तीन बंदे आ चुके हैं और वो गाड़ी की ऐसी तैसी कर देंगे।
गया।
अब देखो भले ही गोलियां गाड़ी पे लग रही हो, लेकिन दर्द दिल पे हो रहा था मेरे, न जाने क्यों गाड़ी को पेला जाता है हर बार। खैर हमारे भाई ने उस एम टू फोर वाले बंदे से अपना बदला ले लिया यार, नॉक कर दिया है भाई को। और नॉक हुआ, मैंने बोला भैया अभी निकल लो, नहीं तो ये गाड़ी की, दोनों गाड़ी की पेटियां बना देंगे। तो रस कर देते हम सीधा। यहाँ पे जोन भी नहीं है, यहाँ पे हमें जोन भगना चाहिए था, लेकिन ढीठ है यार और किल के लालची भी, तो रस करके ही पे लेंगे। तो बंदे सीधा ऊपर वाले कमरे में बैठे हैं और हम नीचे पे बैठे हैं।
वो लेफ्ट राइट है, लेफ्ट राइट है ऊपर।
अब यहाँ पे मैं दोबारा से बॉट वाली हरकत करता हूँ, बंदों को डैमेज दिया, दोनों बंदों को डैमेज दिया, लेकिन कोई भी नॉक नहीं हुआ। तो हील करूंगा और अब सीधा ऊपर घुसेंगे। और देखो ये लोग भी कम गलत सीन नहीं करते।
डैमेज दिया बहुत।
हाँ इस पकड़ते हैं नीचे वाले को। बाहर है, आ जाओ इधर, बाहर है, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आ जाओ।
अब अगर आपने यहाँ पे ध्यान से देखा होगा तो देखो एक बंदा रिवाइव दे रहा होता है और एक बंदा नॉक पड़ा होता है। तो मैं दिमाग लगाता हूँ यार, जो कि ज्यादा तेज नहीं चलता, मैं दिमाग लगाता हूँ, मैं बोलता हूँ कि भाई कैसे दो बंदे कैसे नॉक हो सकते हैं। तो देखो भले ही मैंने बोट की तरह डैमेज दिया था लेकिन वो डैमेज काम कर गया। इनका एक बंदा ऊपर से नीचे पे कूदता है, मेरे ख्याल से वही बंदा कूदता है जिसको मैंने काफी डैमेज दिया था। भाई नीचे गिरते हैं और नीचे गिरते ही that pad knock. तो यार मजा आ गया यार, मतलब बॉट वाली हरकतें करना भी कभी कभी काम आ जाता है। बंदे को डैमेज दिया भाई, नीचे कूदे, भाई की फट गई होगी, नीचे भगे भाई, नीचे जंप लगाई और सीधा नॉक हो गए। खैर उसके बाद वहां से एक ही बंदा पड़ा होता है, उसे छोड़ के हम निकल लेते हैं बाकी बंदों को पेलने, क्योंकि जोन आ चुका होता है।
चलो ना, ठोक रहा हूँ ठोक रहा हूँ। पीछे से गाड़ी आई, डैमेज दिया।
अब जब हमें यहां से पीछे से गाड़ी की आवाज आती है, हम बोलते हैं भैया हो गया काम, अब कद्दू कुछ नहीं हो सकता, बना लो वीडियो। पीछे से दूसरी स्क्वाड आ गई, हो गए गलत सीन। लेकिन बाद में पता चलता है वो जो बाहर बंदे को पेला मैंने वो भी इसी टीम का होता है। मतलब इस भाई के दो बंदे आगे बाइक में आते हैं और एक अकेला बंदा पीछे से गाड़ी से आता है।
अच्छा गैस को लाल।
और अगर ये गलत सीन मेरे साथ होते ना भाई, तो मैं पेट्रोल के आसपास क्या उसे मैं बैग पे भी नहीं रखता पेट्रोल के डब्बे को, इतना इतना डर जाता मैं। मतलब गलत ही सीन है भाई, बंदा ऊपर लेट रखा है भाई, गाड़ी से आते हैं ऊपर जाते हैं और सीढ़ियों के पास लेट जाते हैं। और जहां तक मुझे लग रहा है बंदे ने गन हटा रखी थी। अब वो बंदा गेम छोड़ के चला गया था या भाई के कुछ और ही नशे थे, हमें नहीं पता यार। मुझे इतना पता है बगल में बंदे के गैस can पड़ा होता है, पेट्रोल का डब्बा पड़ा होता है और मैं सीधा उसे पे फोड़ता हूं और सीधा बंदे की पेटी बनती है। तो भाई लोग यार इस गलत सीन के लिए, इस पेट्रोल के डब्बे के साथ गलत सीन के लिए लाइक पेलना मत भूलना यार, बिल्कुल लाइक को पेल के फाड़ के रख दो, बिल्कुल नीला टैप कर दो। खैर उसके बाद मैं यहाँ से ऊपर की साइड निकलता हूँ और राइट वाले घर पे देख रहा हूँ तो बंदे तो नहीं है, लेकिन राइट पे तो नहीं होते, लेकिन जहां होते हैं ना भाई बहुत गलत होते हैं।
रोको क्या इधर?
अब यहाँ पे मैं पूरी जान लगा के चिल्लाता हूं कि भैया गाड़ी रोको, क्योंकि ऊपर ना चार बंदे बैठे होते हैं।
राइट से आ रहा है।
और यहाँ पे हम जैसे तैसे करके तीन बंदों को नॉक कर देते हैं। मतलब वो जो राइट से बंदा आया ना, अगर मैं उस पे एम के नहीं चलाता तो कोई भी मौका ही नहीं था मेरे जिंदा रहने का। मतलब नॉक तो मैंने पक्का हो जाना था, हमारे भाई जरूर संभालते, लेकिन यार नॉक पक्का कर देता वो। तो मैं धैड़ पैड़ अपनी एम के चौदह निकालता हूँ और एम के चौदह क्लोज रेंज में जो ही चलती है यार, मजा टैप आ जाता है इसे देख के बिल्कुल। और उस बंदे को पेलने के लिए जहां तक मुझे पता है मैंने सिर्फ दो गोली मारी उसे। एक गोली सीधा सर पे लगती है, एक कहीं पाँव पाँव में लगती है, लेकिन दो गोली में यार काम कर देती है ये गन। और यार इस गन से जो आवाज आती है ना भाई, बिल्कुल मजा टैप आ जाता है। ये और ग्रोजा की आवाज यार दिल खुश कर देती है बिल्कुल ही। खैर उसके बाद मैं यहाँ छोटे से घर पे आ जाता हूँ क्योंकि गिने चुने बंदे बाकी हैं और लेटे होंगे यार, कहीं ना कहीं लेटे जरूर होंगे वो।
ओ ओ इसने पहला। वाओ, तो इधर ही कहीं है।
अब देखो यहाँ ऊपर से कोई मिनी चौदह पटकाता है। हमारे भाई ओ आ पता नहीं सारी अंग्रेजी यही बोल देते हैं और बोलते हैं उसने पेला। मैं बोलता यार उसने पेला हम भी पेलेंगे। मैं दरवाजे के बाहर निकलता हूँ और निकलते ही बगल में कोई लेटा बंदा होता है भाई, वो गोली पेलता है। अब देखो मिनी चौदह वाले का पता नहीं, लेकिन ये वाला ना हमें जरूर पेल देता। खैर वापस घर पे आ जाते हैं। अब देखो बहुत टाइम तक यहाँ रुके रहते हैं, वो भी नेट करते हैं हम भी नेट करते हैं, वो भग जाता है यहाँ से, ढूंढने आता हूं मैं, भाई गायब। ठीक है, वो बंदा भी यहाँ से गायब हो चुका होता है। तो मेरे दिमाग में अभी क्या चल रहा है, एक बंदा जो मिनी चौदह पटका रहा है वो दूसरी टीम का है और ये जो बगल पे लेटा था ये दूसरी टीम का है, लेकिन सीन कुछ और ही होता है यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे मैं आता हूँ, जब बंदा नहीं मिलता ना, जिस रफ्तार से मैं भगता हूं ना भाई वापिस पूछो मत, बिल्कुल तेजी से भगता हूं घर के अंदर, क्योंकि देखो बाहर पे वहां पे नहीं है लकड़ियों के पास, तो बंदा कहीं ना कहीं लेटा जरूर है। खैर उसके बाद वो बंदा वापस वहीं कहीं आता है तो मैं स्मोक वगैरह करता हूं क्योंकि अब जोन में भी जाना होगा और जोन में यार बंदे लेटे पड़े होंगे।
क्या बात। ओ तो दोनों एक ही टीम के है। वो भी आ गया। लेफ्ट है, लेफ्ट लॉक।
हम्म।
और ये दोनों बंदे एक ही टीम के होते हैं। अब देखो अगर वो बंदा जो बगल में सांप बना था, जो लकड़ियों के पास सांप बना था, अगर वो बंदा जलती बोतल में आग नहीं फेंकता ना, मैं सही बता रहा हूं, वो हम दोनों को पेल देता। अच्छा हुआ भाई को खुजली हुई नेट नूट करने की, आग उग फेंकने की। तो मैं भग रहा हूं तो मैं बोलता हूँ यार अब तो भगना पड़ेगा, जोन में जाते हैं, जोन में ही लेटे होंगे बंदे। लेकिन ये भाई यहीं पे लेटे हुए थे और ये जो बंदा डसता ना भाई, बहुत दर्द होता है इसके डसने से। लेकिन भाई चालाक बन के मोली करते और मोली मैं देख लेता हूं किस तरफ से आ रही है और सीधा एम के चौदह निकालता हूं और भाई को पेल देता हूं। और ये दूसरे बंदे को एम के चौदह से मैं बहुत डैमेज देता हूं, लेकिन दो ही गोली लगती है और हेडशॉट एक भी नहीं लगता। खैर उसके बाद मैं एम फोर निकालता हूं और भाई को भी पेल देता हूं। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते वीडियो पे लाइक पेलना मत भूलना यार, ठोक के बिल्कुल नीला टैप कर दो। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब और भी ऐसे गलत सीन और सस्ती कमेंट्री के लिए। और जाते जाते एक एक्स बैट चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। तो कल मिलते हैं भाई लोग यार, बाय बाय।